नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, Railway NTPC जो C N zero one oblique दो हज़ार उन्नीस वाला नोटिफिकेशन है, उसमें कुछ संशोधन किए गए हैं। उसके रिगार्डिंग यहाँ पर आज 25 मार्च को नोटिफिकेशन आया है। तो इस वीडियो में देखने वाले हैं क्या प्रमुख संशोधन किए गए हैं। अब देखिए, इस वाले जो नया नोटिस आया है आज, इसमें संशोधन में भी संशोधन हुए हैं। जो पहले अमेंडमेंट हो चुका है एक बार नोटिफिकेशन में, जो मूल नोटिफिकेशन है उसमें एक बार अमेंडमेंट हो चुका, उसके बाद उस अमेंडमेंट में भी कोरिजेंडम किया गया है, संशोधन किया गया है। तो ये काफ़ी कुछ बदलाव यहाँ पर किए गए हैं। तो देख सकते हो टॉप फाइव यहाँ पर ऊपर से आप देखेंगे वन टू थ्री फोर फाइव, तो पांच प्रमुख बदलाव किए गए हैं। तो इस वीडियो में देखने वाले ये सभी क्या प्रमुख बदलाव हैं, तो मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं, तो वीडियो के अंत तक बने रहेगा। बाकी जो भी कैंडिडेट हैं अभी तक mock test अटेम्प्ट नहीं कर रहे हैं, चाहे आप Railway की तैयारी करते हो, Banking, डिफेंस, SSC, जितने भी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम्स हैं, स्पेशल ग्रुप डी और एनटीपीसी वाले कैंडिडेट डेली एक mock test लगेगा, अपनी तैयारी को बेहतर करिएगा। यानी जो टाइम मैनेजमेंट हो जाता है, कॉन्फिडेंस लेवल है, ये सभी प्रैक्टिस से ही संभव हो पाता है। जितनी अच्छी प्रैक्टिस होगी आप स्मार्ट वर्क के तौर पर उतनी ही अपनी तैयारी को बेहतर कर पाएंगे। अभी टेस्ट बुक पर एक लाइफ टाइम पास का ऑफर चल रहा है। यदि आप TTGK Coupon Code यहाँ पर यूज़ करते हो तो पहले जो 59 का डिस्काउंट मिल रहा था, अभी आपको यही पास 159 के डिस्काउंट में मिल रहा है। इस Coupon Code से मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हो, चाहे आप ईयरली पास हो या फिर अनलिमिटेड जो लाइफ टाइम वाला पास हो। और इसमें सारे एग्जाम SSC, Railway, Banking एक ही पास में आप ये mock test अटेम्प्ट करके अपनी तैयारी को परख सकते हो, जो सेम एग्जाम पैटर्न और डैशबोर्ड पर आधारित रहते हैं। तो ये टेस्ट बुक ऐप और वेबसाइट दोनों पर अवेलेबल है। तो चलिए यहाँ पर कंटिन्यू कर लेते हैं, देख लेते हैं क्या प्रमुख अमेंडमेंट किया गया है। तो जैसे ही आप देखते हो ये वाला आपकी कोरिजेंडम और अमेंडमेंट वाला नोटिस है, जो कि C N number zero one oblique दो हज़ार उन्नीस। तो ये जो नोटिफिकेशन नंबर है, जब आपके भर्ती आई थी Railway NTPC की, तो उसमें ये विज्ञप्ति निकाली गई थी, पूरा नोटिफिकेशन, उसमें अब बदलाव किए गए हैं। तो तीन प्रमुख वो बदलाव जो इस नोटिफिकेशन में किए गए हैं, और उसके बाद दो वो बदलाव जो उस नोटिफिकेशन में बदलाव के बाद दोबारा यहाँ पर अमेंडमेंट हुए हैं। तो ये देखते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे तो ये आपका कॉलम बता रहा है कि पहले मूल नोटिफिकेशन में क्या था, और ये कॉलम बता रहा है कि अब उस नोटिफिकेशन को क्या पढ़ा जाएगा। अब देखेंगे मूल नोटिफिकेशन में, तो पहले दे रखा था आपके मूल नोटिफिकेशन में कि in case of shortfall in empanelment of and, तो ये पूरा आप देखते हैं, जैसे ही आप यहाँ पर खोलेंगे मूल नोटिफिकेशन आपके पास होगा, तो ये पैरा 1.11 में आप देख सकते हो, पूरा पैरा 1.11 में संशोधन नहीं हुआ है। इसमें ये लास्ट वाला आप देखते हो सेंटेंस, इस वाली लाइन में अमेंडमेंट किया गया है। तो पहले क्या था नोटिफिकेशन में, in case of shortfall in empanelment of candidate RRB reserve to right to utilize the extra list of candidate if required as per the merit and option of the candidate. यानी जो पहले Waiting list आती थी, Waiting list क्यों आती थी, तो पहले प्रावधान क्या था कि डेढ़ गुना कैंडिडेट क्या है पास की जाएंगी। अभी यहाँ पर आप देखेंगे, आज इसमें आप देख सकते हो एक और ये संशोधन हुआ है जिसमें बताया गया है कि कितने कैंडिडेट हैं वो डॉक्यूमेंट के लिए बुलाए जाएंगे, तो जितनी वैकेंसी है, कितने कैंडिडेट बुलाए जाएंगे डॉक्यूमेंट के लिए, जितनी वैकेंसी है, ठीक है।
इसका मतलब क्या हुआ कि Waiting list का कोई मतलब ही नहीं है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ना तो संशोधन क्या हुआ, in case of shortfall in empanelment of candidate RRB reserve the right to utilise the candidate down the merit list. अब जो merit list जो बनने वाली है वो जितनी वैकेंसी उसके आधार पर बनेगी वो merit list बन जाएगी। इससे पहले जो merit list बनती थी ना वो डेढ़ गुना कैंडिडेट की बनती थी, जितनी वैकेंसी है उतनी है ही है, साथ ही साथ पचास फीसदी कैंडिडेट और लिए जाते थे। उस केस में उन्हीं पचास फीसदी कैंडिडेट से क्या मिल बनती थी, वो बनती थी मेरिट, दोबारा जो आपकी Waiting list बनती थी। अब ये बता रहे हैं कि डाउन the merit list ले ली जाएंगी। अब Waiting list नहीं लेंगे तो जितनी वैकेंसी है उतनी तो आपकी merit list बनेगी। अब यहाँ पर शुरुआत में ये लिए ही नहीं पचास फीसदी, इसका मतलब merit list से जो नीचे वाले कैंडिडेट है, एक तरीके से ये तो Waiting list वाले की ही बात कर रहा है, लेकिन Waiting list का इन्होंने प्रावधान खत्म इसलिए हुआ है क्योंकि जितने नंबर ऑफ कैंडिडेट है वो मेरिट बनेगी, जितनी वैकेंसी उतने ही यहाँ पर पास की जाएंगी। और इस वाले में आप देख सकते हो कि down the merit list, merit list से नीचे भी यदि ज़रूरत लगेगी Railway को तो वो कैंडिडेट हैं ले सकते हैं। जब पैनल में स्टूडेंट है वो शॉर्टफॉल हो जाएंगे, यानी जितनी वैकेंसी उससे कम होंगे, उस केस में RRB reserve the right to utilise the candidates down the merit list है, तो डाउन the merit list से भी वो ले सकते हैं। पहले क्या था, Waiting list थी, अभी Waiting list है वो हट गई है एक तरीके से, क्योंकि जितनी वैकेंसी है उतने ही कैंडिडेट पास किए जाएंगे। इस वाले प्रावधान के कारण इनको ये डाउन the merit list लिखना पड़ा। एज ये merit list आपको देखने में तो सेम लग रहा है, जैसे आप ये वाले सेंटेंस देखते हो पहले वाले नोटिफिकेशन में कि उसमें दे रखा है कि एक स्टैंड बाई लिस्ट होगी जो कैंडिडेट की, जैसे आप Waiting list बोलते हो। अभी यहाँ पर ये हटाकर डाउन the merit list लिख दिया तो कंफ्यूज हो रहे हैं student, down the merit list का क्या मतलब है। तो वो ही अब की बार क्या है, पहले मेरिट में पचास फीसदी एक्स्ट्रा कैंडिडेट थे, वो यहाँ पर इन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए खत्म कर दिया है। अब देखिए तेरह पॉइंट एक ऑफ रिक्रूटमेंट प्रोसेस में इन्होंने दे रखा है first stage computer based test से संबंधित जो पहले इस वाले आप देखेंगे तेरह पॉइंट एक में क्या था, तो तेरह पॉइंट एक वाले में जो पेज नंबर उन्नीस है, the first stage से लेकर रिक्रूटमेंट प्रोसेस वाली जो लाइन है उसको देखते हैं। The first stage से लेकर रिक्रूटमेंट प्रोसेस है, तो इसमें यहाँ पर आप देखेंगे ये वाला जो पूरा पूरा देख पा रहे हो सेंटेंसेज है, ये आपकी क्लोज उसमें भी सेम है, जो संशोधन हुआ है उसमें भी सेम है, लेकिन पहले ये जो आप देख पा रहे हो ये, तो इस वाले को यहाँ पर इन्होंने रिमूव कर दिया है। इसका मतलब क्या हुआ, ये तो सेम ही है। The first stage CBT is screening nature है, स्क्रीनिंग नेचर का है कि स्टूडेंट को छांटा जाएगा, और the standard of questions वो सीबीटी के रहने वाले हैं, वो एजुकेशन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग रहेंगी। द और नॉर्मलाइज्ड स्कोर जो फर्स्ट स्टेज सीबीटी होगा वो यूज़ किया जाएगा सेकंड स्टेज सीबीटी में स्टूडेंट को क्वालिफाई करने के लिए। फिर इन्होंने जो लाइन दी है, candidate who are short listed for second stage CBT Availing the reservation benefit of OBC, SC, ST, EWS, जो भी आपकी कैटेगरी है उससे आप बेनिफिट लेते हो। Candidate who are shortlist for second stage CBT, first stage CBT के स्कोर के आधार पर आप जैसे कि ओबीसी में क्वालिफाई हुए हैं तो नेक्स्ट आपकी सेकेंड स्टेज सीबीटी का स्कोर होगा उसमें भी आपको ओबीसी में काउंट किया जाएगा। पहले ये था यदि आप एससी से हुए तो एससी में, भले ही आपने अनरिजर्व से ज़्यादा ही क्यों ना मार्क्स लेके आए हो, लेकिन वो ओबीसी में काउंट हो रहे हैं तो वो पूरा रिजर्वेशन ही गड़बड़ा जाता है, इसका कोई मतलब ही नहीं रहता है। इसलिए इन्होंने क्या किया, इस वाले को गायब भी कर दिया है। यहाँ पर आप देखेंगे ये पूरा का पूरा पहले वाला था, उसको सेम रिक्रूटमेंट प्रोसेस रखा है। यानी अब जो प्रावधान है ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस है, वो प्रावधान है प्रत्येक स्टेज में उनके स्कोर के आधार पर तय होगा, न कि फर्स्ट स्टेज में यदि कोई कैंडिडेट एससी से पास हुआ है तो सेकंड स्टेज में भी वो एससी से ही माना जाएगा क्वालिफाई, ऐसा प्रावधान है, हटा दिया क्योंकि कोर्ट में केस भी चला था इससे प्रीवियस वाली भर्तियों में। अब देखिए नेक्स्ट इनका जो संशोधन हुआ है वो प्रमुख डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से संबंधित मैंने बता ही दिया आपको, based on performance of candidate. अब यहाँ पर आप देखेंगे पेज नंबर 22 में जाकर 13.5 का ये पूरा क्लोज है, 13.5 में ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन संबंधित, तो इन्होंने कौन सा किया है बेस्ट ऑन वाला, ये वाला पूरा का पूरा इन्होंने ये ये सेंटेंसेज ले लिए हैं। Based on the verification of candidate second stage CBT and based on the performance of candidate in both second stage CBT and अन्य जो भी सीबीएटी होता है, टी टी एस टी वगैरह, तो candidate equal to the number of vacancy will be called for document verification as per the merit and options. In addition candidate equal to पचास फीसदी कैंडिडेट है, यानी डेढ़ गुना कैंडिडेट है उनके पास की बात हुई है जब आपके मूल नोटिफिकेशन आया है। Number of vacancy for various post will be also be called document verification के लिए डेढ़ गुना कैंडिडेट यहाँ पर पास किए जाएंगे। लेकिन अब इन्होंने क्या कर दिया है, डेढ़ गुना वाले को हटा दिया है। Based on the performance of candidate in second stage CBT and based on the performance of candidate in both second stage CBT and जो भी स्किल टेस्ट होता है, तो candidate equal to number of vacancy, जितनी वैकेंसी है उसकी इक्वल कैंडिडेट यहाँ पर पास किए जाएंगे। तो Waiting list का प्रावधान यहाँ से एक तरीके से हट गया है और डाउन the merit list की बात ज़रूर हुई है, तो हो सकता है जो भी मेरिट बनती है और उनसे नीचे भी कैंडिडेट बुला सकते हैं यदि कोई शॉर्टफॉल होता है कैंडिडेट। तो ये आपकी जितने कैंडिडेट वैकेंसी है उतने ही बुलाए जाएंगे, तो शुरुआती मेरिट है वो ज़्यादा रहने वाली है। अब नेक्स्ट आप देखेंगे amendment to the corrigendum and amendment, जो 14 मार्च 2019 को एक संशोधन किया गया था मूल विज्ञप्ति में, नोटिफिकेशन में, उसको दोबारा संशोधन कर दिया, यानी बदलाव पर बदलाव हुआ है। तो ये जो पहले इसमें क्या किया है वो सेम एस सी एस टी वाला ओबीसी वाला है ना, उसी के प्रावधान को हटाया गया है। Short listing for various stage है, आरआरबी वाइज शॉर्ट लिस्टिंग जो होगी सेकंड स्टेज सीबीटी में, वो rate of twenty time vacancy के कैंडिडेट है वो पास किए जाएंगे। तो बीस गुना कैंडिडेट है, जितनी वैकेंसी उसके पास किए जाएंगे। तो इसमें भी कोई संशोधन नहीं हुआ, यहाँ तक है हूबहू ये पूरी लाइन है। पहले क्या था, पहले ये वाला था, यानी फर्स्ट स्टेज में यदि कोई S C S T O B C होता है तो सेकंड में भी उसको रिजर्वेशन उसी कैटेगरी में मिलेगा, वो हटा दिया है। यदि किसी कैंडिडेट के मार्क्स ज़्यादा आते हैं तो वो अनरिजर्व जिसमें कोई भी कैटेगरी नहीं आती है उसमें भी क्वालिफाई कर दिए जाएंगे। तो ये आपके पहले क्या हुआ था, शुरुआत में यही था, ठीक है, शुरुआत में यही था आपके मूल नोटिफिकेशन में, फिर कोरिजेंडम हुआ और इसको ऐड किया गया। अब क्या कर दिया है, इसी को दोबारा हटा दिया है, तो दोबारा बदलाव करके वो मूल कर दिया। अब सेकंड आप देखिएगा यहाँ पर, और जो पहले बदलाव हुआ था उसमें अन्य क्या बदलाव किया गया है, तो ये इंपॉर्टेंट है ईडब्ल्यूएस वाले कैटेगरी के लिए। पहले ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के रिगार्डिंग दे रखा था कि वही कैंडिडेट एप्लीकेबल होंगे जो लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन के वक्त उनके पास है, वो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट होना चाहिए। अभी इन्होंने क्या कर दिया है, any such certificate issue even after date of notification, notification की डेट के बाद का भी उनके पास नोटिफिकेशन के बाद की डेट का यदि सर्टिफिकेट है, मैं मान लूँ कि अभी आपका यदि ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट है ना अभी का, तो भी वो मान्य होगा। In case of non compliance to this, ये their claim for reservation under EWS will not be entertain and the candidature application of such candidate if fulfilling all the eligibility condition for general category will be considered under general vacancy only. और यदि यदि कोई भी स्टूडेंट है वो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट प्रेजेंट नहीं कर पाता है नोटिफिकेशन के बाद की डेट वाला भी, उस केस में उनका कैंडिडेचर है वो अनरिजर्व में काउंट किया जाएगा, रद्द नहीं होगा, यूआर में आपके काउंट हो जाएगा। और बाकी आपकी किसी भी डेट का ईडब्ल्यूएस है तो अब वो मान्य कर दिया है। तो ये प्रमुख संशोधन किए गए हैं, आप देख सकते हो पांच प्रमुख संशोधन हैं। और इसमें भी आपको कोई डाउट लगता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और जो भी कैंडिडेट है मॉक टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये लाइफ टाइम पास वाला अभी ऑफर चल रहा है, जिसमें आपको मैक्सिमम 159 का डिस्काउंट मिल रहा है। पहले जो 59 का मिलता था, यानी सौ रुपये और डिस्काउंट कर दिया। और TTGK Coupon Code जरूर यूज़ करना। मिलते हैं नए वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।